दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में ऑनलाइन आवेदन से मिलेगा राशन कार्ड, जानिए कब और कैसे मिलेगा इस सुविधा का लाभ। जी हां, राज्य में अब राशन कार्ड बनाने के लिए लोगों को प्रखंड कार्यालय व जिला मुख्यालय स्थित कार्यालय में दौड़ लगाने की जरूरत नहीं है। पंचायत में स्थित कॉमन सर्विस सेंटर पर राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। केंद्र की पहल पर बिहार सरकार के खाद्य एवं उपभोक्ता मंत्रालय ने इसके लिए वेबसाइट में सुधार है। इसको लेकर डेमो लिंक उपलब्ध कराया गया है। इसका विभागीय स्तर पर ट्रायल चल रहा है। इस पर आवेदक डिजिटल मोड में ऑनलाइन आवेदन एवं डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। जानकारी के अनुसार इसको लेकर अभी प्रशिक्षण दिया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार में सड़क दुर्घटना में घायलों को अस्पताल पहुंचाने वालों को अब सरकार देगी पाँच हजार रुपये। जी हाँ, सड़क दुर्घटना में घायल लोगों को समय पर अस्पताल पहुंचाने वाले गुड सेमरिटन को 26 जनवरी तथा 15 अगस्त को सम्मानित किया जाता है। जिला प्रशासन के द्वारा हर साल दिए जाने वाले इस सम्मान के साथ साथ आप प्रोत्साहन राशि के रूप में पाँच हजार रुपये भी दिए जाएंगे। आपको बता दें कि सूबे के परिवहन मंत्री के द्वारा अधिकारियों के साथ हुई बैठक में ये फैसला लिया गया है, जो कि तत्काल प्रभाव से लागू होगा। अगली बड़ी खबर, पटना जंक्शन समेत इन स्टेशनों पर कम हो गया प्लेटफॉर्म टिकट का दाम, अब इतने में ही मिलेगा, शनिवार से ही नया आदेश लागू। जी हां, अब लोगों को पटना जंक्शन पर अपने रिश्तेदारों, जान पहचान वालों को छोड़ने जाने के दौरान ज़्यादा जेब ढीली नहीं करनी पड़ेगी। दानापुर मंडल ने प्लेटफॉर्म टिकट की दर को कम कर दिया है। पहले जहां पचास रुपया देना पड़ता था, अब पहले की तरह मात्र दस रुपये ही देना होगा। दानापुर रेल मंडल ने महत्वपूर्ण स्टेशनों पर प्लेटफॉर्म टिकट का दाम घटा दिया है। नया आदेश शनिवार की रात से लागू हो गया है। आपको बता दें कि नया आदेश के तहत पटना जंक्शन, राजेंद्र नगर टर्मिनल, पाटलिपुत्र, दानापुर, बक्सर, आरा, पटना साहिब, मोकामा, डुमराव, बिहटा व अन्य दानापुर रेल मंडल के अन्य बड़े स्टेशनों पर बड़े प्लेटफॉर्म शुल्क को वापस ले लिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में अब ठंड की बारी, बारिश के बाद पचवा बदलेगा मौसम का मिजाज। जी हाँ, बिहार में मौसम का मिजाज तेजी से बदल रहा है। पिछले कुछ दिनों से सूबे के कई जिलों में बारिश ने दस्तक दी है। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक अभी कुछ जगहों पर बारिश जारी रहने के आसार जताए हैं। वहीं दो दिनों बाद प्रदेश में पछुआ की दस्तक दिखाई दे सकती है, जिसके बाद सूबे का पारा गिरने लगेगा। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने प्रदेश के कई जिलों में अलग अलग जगहों पर 21 अक्टूबर तक बारिश के आसार जताए हैं, जिसमें पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, सिवान, गोपालगंज और सारण के साथ ही इससे लगने वाले जिलों में बारिश का प्रभाव अधिक रहने की उम्मीद है।
दिवाली व छठ पूजा पर बिहार आने वालों की होगी कोरोना जांच, लगेगी वैक्सीन, सीएम नीतीश ने स्वास्थ्य विभाग को दिया निर्देश। जी हां, दीपावली और महापर्व छठ पर देश के अन्य राज्यों से बिहार आने वालों की आरटीपीसीआर कोरोना जांच और टीकाकरण अनिवार्य रूप से कराया जाएगा। प्रचार प्रसार के माध्यम से आने वाले लोगों को बताया जाएगा कि अगर उन्होंने टीका ले लिया है या आरटीपीसीआर जांच करवाई है तो उसका प्रमाण पत्र अपने साथ जरूर रखें। शनिवार को स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस बाबत अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। और अब खराब आंख वाले ड्राइवर अब नहीं चला पाएंगे गाड़ी, होगी आंखों की नियमित जांच। जी हां, लोगों की सुरक्षित यात्रा का अनुभव दिलाने के लिए परिवहन विभाग ने नई पहल की है। अब व्यावसायिक वाहन चलाने की नियमित रूप से आंख जांच होगी। जल्द इस बाबत परिवहन विभाग आदेश जारी करेगा। पिछले दिनों सड़क सुरक्षा सप्ताह में ट्रक ड्राइवरों की आंख जांच की गई थी। इसमें काफी संख्या में ड्राइवरों की आंख की रोशनी में गड़बड़ी पाई गई है। इसे देखते हुए परिवहन विभाग ने जिला स्तर पर कैंप लगाकर ड्राइवरों की आंख जांच कराने का निर्णय लिया है। जांच में जो ड्राइवर नेत्र दोष से परेशान होंगे उनको गाड़ी चलाने से रोका जाएगा। ऐसे वाहन चालकों का नाम व ड्राइविंग लाइसेंस की कॉपी डीटीओ के पास भेजी जाएगी ताकि डीटीओ कार्यालय उस पर निर्णय ले सके। बिहार पंचायत चुनाव के चौथे चरण में लागू होगा नया नियम, बायोमेट्रिक में बताया फर्जी तो जाना होगा जेल। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव के तीसरे चरण का मतदान समाप्त हो चुका है। अब 20 अक्टूबर को होने वाले चौथे चरण के मतदान की तैयारी की जा रही है। बिहार राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव में किसी तरह की गड़बड़ी न हो, इसके लिए हर संभव प्रयास कर रही है। इसी क्रम में बोगस वोटिंग को रोकने के लिए आयोग चौथे चरण से नए नियम को लागू करने जा रहा है, जिसके तहत फर्जी वोट करने वालों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की जाएगी। इस बार चुनाव आयोग ने बायोमेट्रिक सत्यापन की व्यवस्था की है। इस व्यवस्था के तहत जो भी व्यक्ति मतदान केंद्र पर मतदान करने जाएगा उसका बायोमेट्रिक सत्यापन किया जाएगा। चौथे चरण से जो भी व्यक्ति बायोमेट्रिक सत्यापन में गलत साबित होगा उस पर कानूनी कार्रवाई होगी और आरोपी को जेल भी जाना पड़ सकता है। बड़ी खबर, उपचुनाव में तेज प्रताप ने किया खेला, कुशेश्वर स्थान से कांग्रेस को करेंगे समर्थन, तारापुर में आरजेडी के साथ लालू के बड़े बेटा। जी हां, लालू के बड़े लाल तेज प्रताप ने अब आरजेडी में तेजस्वी के आमने सामने मोर्चा खोल दिया है। वे तारापुर में आरजेडी के उम्मीदवार अरुण कुमार शाह को अपना समर्थन देंगे, लेकिन कुशेश्वर स्थान में कांग्रेस के प्रत्याशी अतिरेक कुमार को समर्थन देंगे। छात्र जनशक्ति परिषद के लेटर के जरिए शनिवार को यह जानकारी दी गई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड इंटर में स्पॉट नामांकन का विशेष अवसर। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सत्र 2021-23 के लिए इंटर स्पॉट नामांकन का विशेष अवसर दिया है। ओ एफ एस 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 के माध्यम से राज्य के शिक्षण संस्थानों में स्पॉट नामांकन 17 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक करा सकते हैं। बिहार बोर्ड के अनुसार छात्रों की सुविधा के लिए यह विशेष अवसर दिया गया है। नामांकन के बाद संबंधित संस्थानों की ओर से तारीख 23 अक्टूबर तक नामांकित विद्यार्थियों की सूची O F S S portal पर अपलोड की जाएगी। ध्यान रहे, यदि किसी विद्यार्थी ने स्लाइड अप किया है और चयनित संस्थान में नामांकन नहीं लिया है तो वे भी स्पॉट नामांकन के तहत अपना नामांकन लेंगे, अन्यथा वे इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2023 के लिए योग्य नहीं होंगे। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक सेंटम एग्जाम की जारी कर दी है तिथि, नहीं शामिल होने वालों को दिए ये सख्त निर्देश। जी हाँ, बिहार के परीक्षार्थियों के लिए अच्छी खबर है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सेंटअप जांच परीक्षा की तारीख का ऐलान कर दिया है। बिहार में 12 नवंबर से मैट्रिक की सेंटअप जांच परीक्षा आयोजित होगी। साल 2022 के मैट्रिक परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थी इस जांच परीक्षा में बैठेंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी डीओ को निर्देश जारी कर दिया है। इस सेंटअप जांच परीक्षा में नियमित और स्वतंत्र कोटि के परीक्षार्थी शामिल होंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी डीओ को 7 से 9 नवंबर तक प्रश्न पत्र एवं कॉपी उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी बिहार बोर्ड ने सभी परीक्षार्थियों के लिए सेंटअप जांच परीक्षा देना अनिवार्य कर दिया है। जो परीक्षार्थी सेंटअप जांच परीक्षा में शामिल नहीं होंगे उन्हें मैट्रिक 2022 के मुख्य परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं मिलेगी। बड़ी खबर, दिवाली पर मुफ्त में कचरा उठाएगा नगर निगम, घर भेजेगा कूड़ा गाड़ी, इन नंबरों पर करे कॉल। जी हां, दुर्गा पूजा के बाद अब दीपावली छठ के लिए नगर निगम ने सफाई की विशेष योजना बनाई है। दीपावली में निकलने वाले सूखे कचरे को नगर निगम विशेष रूप से लोगों के घर से वाहन भेजकर उठवाएगा। जिनके घर से अधिक मात्रा में कूड़ा निकलने की संभावना होगी वैसे लोग इस सुविधा का लाभ मुफ्त में उठा सकते हैं। इसके लिए बस आपको निगम के संबंधित अंचल के सिटी मैनेजर को कॉल करके सूचना देनी होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अंचल नूतन राजधानी के लिए सिटी मैनेजर का number eight four four zero three one two four eight, Bankipur अंचल के लिए nine double three four nine one double zero four eight, Pataliputra अंचल के लिए nine two six double four four seven double four zero, वहीं कंकड़बाग अंचल के लिए nine two six triple four seven double four one शामिल है। खबर, बिहार में गंगा किनारे छठ पूजा की छूट मिलेगी या नहीं, पटना में चल रही है तैयारियों से मिलेगा इसका जवाब। जी हाँ, कोरोना संक्रमण के कारण बिहार में छठ पर्व के आयोजन पर संशय के बादल चढ़ते दिख रहे हैं। पटना के प्रमंडलीय आयुक्त ने छठ के लिए प्रशासनिक तैयारियों को मुकम्मल बनाने के लिए एक बैठक बुलाई है। इसके बाद गंगा तट पर इस बार छठ महापर्व का आयोजन होने की उम्मीद बढ़ी है। प्रमंडलीय आयुक्त ने जिला प्रशासन, नगर निगम, विद्युत विभाग, भवन निर्माण विभाग और जल संसाधन विभाग की बैठक आज बुलाई है। जाहिर है कि प्रशासन अगर तैयारी में जुटा है तो लोगों को इस बार गंगा घाटों पर पूजा की इजाज़त मिल सकती है। बिहार के बाकी जिलों में भी ऐसी तैयारियां शुरू हो गई है। बड़ी खबर, अब प्राइवेट स्कूलों में भी टीचर बनने के लिए टीईटी जरूरी, लागू होगी नई व्यवस्था। जी हां, बिहार के सरकारी स्कूलों में ही नहीं बल्कि अब प्राइवेट स्कूलों में भी बनने के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि टीईटी को अनिवार्य किया गया है। शिक्षक पात्रता परीक्षा के अंकों के साथ ही इंटरव्यू की व्यवस्था लागू की जाएगी और इसके जरिए ही किसी भी प्राइवेट स्कूल में शिक्षकों का सिलेक्शन किया जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंदर केंद्र सरकार ने यह बदलाव किया है। बिहार में भी इसे जल्द ही लागू करने की तैयारी चल रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पहली बार डीजल का दाम सौ रुपये के पार, पेट्रोल और महंगा हुआ। जी हाँ, पेट्रोल और डीजल के मूल्य में वृद्धि का सिलसिला जारी है। बिहार में पहली बार डीजल का मूल्य सौ रुपये प्रति लीटर को पार कर गया है। तेरह अक्टूबर को डीजल का मूल्य निन्यानवे दशमलव छियासी रुपये लीटर था। चौदह अक्टूबर को यह छत्तीस पैसे प्रति लीटर बढ़कर सौ दशमलव बाईस रुपये पर पहुंच गया है। इसी तरह शुक्रवार को डीजल का मूल्य पैंतीस पैसे और वृद्धि के साथ सौ दशमलव संतानवे रुपये प्रति लीटर पर पहुंच गया। इसी तरह पेट्रोल का मूल्य तेरह अक्टूबर को एक सौ सात दशमलव पचपन रुपये पर था, वहीं चौदह अक्टूबर को यह चालीस पैसे बढ़कर एक सौ आठ दशमलव पंद्रह रुपये पर पहुंच गया। शुक्रवार को यह चालीस पैसे की वृद्धि के साथ एक सौ आठ दशमलव पचपन रुपये पर पहुंच गया है। खबर, बिहार को बाढ़ और बिजली संकट से बचाने का प्लान तैयार, अरुण कोसी पर लगेगी दो हाइडल परियोजना। बिजली संकट और बाढ़ की समस्या से जूझ रहे बिहार के लिए राहत भरी खबर है। कोसी के नेपाल वाले हिस्से में 1450 मेगावाट पन बिजली उत्पादन की संभावना तलाशी गई है। पन बिजली यूनिट सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड लगाएगी। नेपाल के साथ मिलकर शुरू होने वाले इस पन बिजली घर से न केवल बिहार को जरूरत के हिसाब से बिजली मिलेगी, बल्कि नियंत्रित मात्रा में पानी आने से कोसी से होने वाली तबाही और नदियों में गाद की समस्या भी कम होगी। और अंत की बड़ी खबर, पटना जंक्शन पर अब रिटायरिंग रूम की सुविधा शुरू। जी हां, पूर्व मध्य रेल की ओर से यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए पटना जंक्शन पर लगभग 26 माह बाद रिटायरिंग रूम की सुविधा शुरू कर दी गई है। रेलवे का दावा है कि कम पैसे में यात्रियों को अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित सुपर डिलक्स कमरे उपलब्ध कराए जा रहे हैं। सुपर डिलक्स कमरे किसी भी बड़े होटल के सूट की तरह उपलब्ध होगा। इसमें अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित बड़ा कमरा तो होगा ही, एक ड्रेसिंग रूम व बालकनी के साथ ही अत्याधुनिक शौचालय भी होगा। इसके लिए यात्रियों को 24 घंटे के लिए मात्र सोलह सौ रुपये देने होंगे। अन्य होटलों की तरह अठारह फीसदी जीएसटी अलग से देना होगा। विजयादशमी के दिन से ही इसकी ऑफलाइन बुकिंग शुरू कर दी गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के कौन-कौन से जिले में एक लीटर डीजल का दाम सौ रुपये के पार चला गया है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।